हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है economic importance of protozoa. Phylum protozoa के बारे में आप फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं और आपको ये भी मालूम है कि दो प्रकार के protozoa होते हैं, हार्मफुल और बेनिफिशियल protozoa. प्रोटोजोअन्स जो है वो नॉन सेल्यूलर होते हैं, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम इन्हें देखा, देख सकते हैं। जीव द्रव श्रेणी के जीव हैं ये और लगभग सभी प्रकार के आवासों में ये पाए जाते हैं, जैसे पानी में, नम सतह पर, मिट्टी, हवा, फर्श पर और दूसरे जीवों के शरीर के अंदर, बाहर, पेड़ पौधों में भी ये पाए जाते हैं। जो बेनिफिशियल प्रोटोजोअन्स हैं उनकी हम बात करेंगे और हानिकारक की भी बात करेंगे। हानिकारक जो प्रोटोजोअन्स हैं वो मनुष्य के शरीर में रोग रोग का कारण बनते हैं और ये रोगजनक प्रोटोजोअन्स कहलाते हैं। इन रोगजनक प्रोटोजोअन्स को लिवेन हॉक ने 1674 में रुके हुए जल में देखा था सर्वप्रथम। और इन जो छोटे कोशीय प्राणी हैं इनका जो नाम है protozoa, वो इन्फ्यूसोरिया और गोल्डफस नाम के साइंटिस्ट ने 1818 में protozoa का नाम दिया था। तो चलिए हम सबसे पहले बेनिफिशियल protozoa के बारे में बात करते हैं। आपकी स्क्रीन पर मैंने बेनिफिशियल प्रोटोजोन्स लगा रखे हैं। आप देखिए यूग्लीना दिख रहा है, फोरामिनिफेरा जो है उसके जो शेल्स हैं वो आपको दिखाई दे रहे होंगे। बच्चों, मैंने आपको ये डायग्राम्स मैं आप, आपके पीडीएफ बनाकर आपके ग्रुप पर भी डालती हूँ, तो आप इसे वहाँ पर इनलार्ज करके देख सकते हैं। तो ये चलिए मैं बताती हूँ कि कैसे बेनिफिशियल प्रोटोजोन्स हमें हमारे जीवन को लाभ पहुँचाते हैं। तो पहला जो है जन स्वास्थ्य, पब्लिक हेल्थ। तो अनेक जो होलोजोइक टाइप के प्रोटोजोन्स हैं वो विभिन्न जल स्रोतों में पाए जाते हैं और उनका जो भोजन होता है वो बैक्टीरिया होता है, एस प्यूट्रीफाइंग बैक्टीरिया होता है जो कि इनको खाते हैं ये। तो इनडायरेक्टली आप सोच सकते हैं कि जो बैक्टीरिया हमारे लिए नुकसान पहुंचाते हैं तो उनको ये प्रोटोजोअन्स खा भक्षण कर लेते हैं, अपना भोजन बना लेते हैं और अप्रत्यक्ष रूप से जल को शुद्ध बनाते हैं। ये जल के शुद्धिकरण में सहायता भी प्रदान करते हैं। तो ये जो जल है, जल को क्या करते हैं, कीटाणु रहित बनाकर क्या कर देते हैं, प्योर कर देते हैं ये। अब नेक्स्ट जो है वो है फूड प्रोडक्ट्स। protozoa जो है वो जंतु आहार का जो फर्स्ट मेंबर है, जो फूड चेन है उसका, और ये प्रथम, द्वितीय और तृतीय टाइप के जो कंज्यूमर्स हैं, ये कंज्यूमर्स इनको ग्रहण करते हैं प्रोटोजोन्स को। जैसे पानी में पाए जाने वाले जो सिप्पी हैं, घोंघे हैं, मतलब मॉलस्कन्स। इसके अलावा मछलियों के जो छोटे बच्चे हैं वो, इसके अलावा एक्वेटिक जो इंसेक्ट लार्वा हैं वो, सूक्ष्म जो क्रस्टेशियंस हैं, वर्म्स हैं, ये सब जो है ये इन प्रोटोजोन्स का सेवन करते हैं। और सेवन करते हैं। तो ये जो खाद्य श्रृंखला में protozoa की विभिन्न जलीय जातियाँ जो हैं वो मनुष्य द्वारा सेवन किए जाते जाते हैं। जैसे हम, जैसे मनुष्य है, मछलियाँ, सीपी, घोंघे, ये सब खाद्य स्रोत हैं मनुष्यों के। इसके अलावा इसके बाद में जिनकी हम बात करेंगे वो है रेडियोलेरियंस, जो कि मरने के बाद पानी में डूब जाते हैं और वहाँ पहुंचकर ये सजीवों के कार्बनिक उत्पाद के साथ मिलकर एक अजैविक संस्थान के मनुष्योपयोगी विभिन्न आवासीय जंतुओं के लिए खाद्य सामग्री का स्रोत बनते हैं ये। अब नेक्स्ट जो है वो है सहजीवी एवं सहभोगी protozoa, commensal and symbiotic protozoa. ये जो प्रोटोजोअन्स हैं ये आंत में रहने वाले फ्लैजिलेट्स हैं जो कि दीमक की आंत्र में रहते हैं। ये जो फ्लैजिलेट है इनका नाम है ट्राइकोमोन ट्राइकोनिम्फा और कोलोनिम्फा। ये दीमक के आंत में सिम्बियोसिस के रूप में रहते हैं। ये जो protozoa है ये जो दीमक से लकड़ी खाती है या सेल्यूलोस इसके भोजन में उपस्थित होता है, जैसे लकड़ी है, कागज़ है, इनमें सब में सेल्यूलोस होता है। तो अगर दीमक के अंदर ये प्रोटोजोन्स नहीं पाए जाएंगे तो दीमक मर जाएगा, वो इसको सेल्यूलोस को नहीं पचा पाएगा। और ये सेल्यूलोस का ये जो प्रोटोजोन्स हैं ये पचाकर इसे घुलनशील ग्लाइकोजन में परिवर्तित करते हैं और ये जो ग्लाइकोजन है उस दीमक भी यूज़ करती है इसको और फ्लैजिलेट्स भी यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब दोनों जिंदा रहते हैं, तो सिम्बियोसिस के रूप में ये काम करते हैं, सहजीवी के रूप में काम करते हैं। इनका एक दूसरे के बगैर आप कह सकते हो जीवन संभव नहीं है। विभिन्न प्रकार के जो सिलिएट्स हैं, सिटोरियंस हैं, इन जो स्पीशीज़ के जो सदस्य हैं वो जलीय मछलियों द्वारा खाए जाते हैं, क्रस्टेशिया, मोलस्का और इन इनके द्वारा खाए भी जाते हैं। और ये जो प्रोटोजोन्स हैं ये इनके ऊपर एक्टो सहजीवी के रूप में भी रहते हैं, कॉमन सेल के रूप में भी रहते हैं और ये एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन इन ये protozoa इन्हीं की सहायता से एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं और इन्हें उचित भोजन मिल जाता है, ऑक्सीजन प्राप्त हो जाती है। इसके अतिरिक्त कुछ सिलिएट्स हैं जैसे निक्टोथिरस है, बैलेंटीडियम है, ओपेलाइना है, ये फ्लैजिलेट्स हैं जो कि और ट्राइकोमोनास है, जियार्डिया है, ये सब जो है एंटी एंटामीबा कोलाई है, ये कई तो ह्यूमन बीइंग में पाए जाते हैं, कई मेंढक में यानी कि फ्रॉग उसमें बड़ी आंत में पाए जाते हैं, तिलचट्टे में पाए जाते हैं ये, और एंडोकॉमेंसलिज्म की तरह वास करते हैं। ये नुकसान तो नहीं पहुंचाते लेकिन ये उन, इनके अंदर रहते हैं इन जंतुओं में।
अब अब है जैसे मानव जाति में जो पाया जाता है एंटी अमीबा कोलाई, ये हानिकारक बैक्टीरिया है जो कि मानव में पाया जाता है। अब ओशियनिक ऊज, समुद्री ऊज, ये मैंने बताया फोरामिनिफेरा के बहुत सारे जो फॉसिल आप दिख रहे, आपको दिख रहे हैं, या शेल्स दिख रहे हैं रेडियोलेरियंस के, ये जो है ये अगर मर जाते हैं तो इनका ये जो बाह्य कंकाल है ये एकमात्र जो है एक्टो स्केलेटन इनमें पाया जाता है। इनके शरीर के बाहर एक शेल पाया जाता है नाजुक सा, जो कि मरने के बाद ये शेल जो है ये समुद्र तल में डूबकर और उसकी मिट्टी और समुद्र की जो तल है उसमें ऊज बनाते हैं। ये ये कंकाल जो है एक तरह के सिलिका और कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं और ये एक तरह की चट्टान बनाते हैं जिन्हें फ्लिंट एंड चर्ट नाम की चट्टान बनाते हैं, जो कि मानव मानव उपयोगी होती है। अब है सेकंड टाइप का protozoa है जो कि हार्मफुल protozoa कहलाता है। मैंने आपके स्क्रीन पर हार्मफुल protozoa का डायग्राम लगाया है, आप देखिए इसमें आपको ट्रिपनासोमा दिख रहा है, जियार्डिया दिख रहा है, एंटामीबा दिख रहा है और बैलेंटीडियम दिखाई दे रहा है। अब हानिकारक जो प्रोटोजोअन्स हैं उनमें फर्स्ट पॉइंट जो है सॉइल protozoa, ऐसे प्रोटोजोअन्स जो कि मिट्टी में पाए जाते हैं और ये मिट्टी ये ये प्रोटोजोअन्स जो होते होते हैं वो ना, नाइट्रीफाइंग जो बैक्टीरियाज होते हैं उनको खा जाते हैं और उनकी जो सक्रियता है उसके उस पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं ये। उससे क्या होता है, मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा जो है वो कम कर देते, कम हो जाती है। नेक्स्ट जो है वो है वाटर पॉल्यूशन, जल को प्रदूषित करने वाले protozoa. तो ये जो protozoa है, ये प्रोटोजोन्स जो है मल त्याग से उत्पन्न होते हैं और ये अकार्बनिक और तेलीय पदार्थ को स्रावित करके जल में दुर्गंध उत्पन्न कर पानी को दूषित करने वाले protozoa हैं और मानव जाति के उपयोग के लिए अत्यंत हानिकारक होता है इस, ये इस प्रकार का दूषित जल। अब है नॉक्टिल्यूका एंड जिम्नोडिटियम, ये शीघ्रता से विभाजित होकर जल को लाल रंग का बना देते हैं और ये जो जल है ये दूषित जल होता है जो कि, और ये जो दूषित जल है ये जो पानी में पाए जाने वाले जो जीव जंतु होते हैं उनके लिए जहरीला होता है, उनको ये नुकसान पहुंचाते हैं। अब है ऐसे प्रोटोजोअन्स जो कि रोग पैदा करते हैं, रोगजनक protozoa. मनुष्य में फैलाने वाले रोगजनक प्रोटोजोअन्स जो हैं वो है लैशमेनिया। लैशमानिया ये काला अजर नाम का रोग पैदा कर देता है और ये जो रोग है ये Ethiopia, Sudan, western eastern Africa और साउथ अमेरिका में पाया जाता है। ये ये इंडिया में नहीं है कॉमन और सैंड फ्लाइज द्वारा ये फैलता है। इसके अलावा जो है लेशमानिया ये जो है कुटेनियस लेशमेनियासिस भी रोग पैदा कर देता है। इसमें क्या होता है, शरीर पर छोटी छोटी दरारें पड़ जाती हैं और ये जो रोग है ये सॉइल फ्लाई द्वारा या सैंड फ्लाई बोलते हैं, उनके द्वारा ये जानवरों में और यहाँ तक कि मनुष्य में भी फैलता है। अब नेक्स्ट जो रोग फैलाते हैं ये प्रोटोजोन्स, वो है निद्रा रोग। ये दो प्रकार के निद्रा रोग फैलाते हैं, ट्रिपनियो ट्रिपनेसोमियोसिस ये सिसी फ्लाई के काटने से होता है और ये जो है ये ये दो प्रकार, दो चरण होते हैं इसमें ट्रिपनो ट्रिपनोसोमियासिस में। पहला तो ये चरण है कि रोगी जो है वो जो लिम्फ ग्लैंड्स होती हैं ये एनलार्ज हो जाती हैं इसमें और एनलार्ज हो जाती हैं, इसमें बहुत तेज़ बुखार आता है और थोड़े दिन बाद रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। दूसरा जो है ये ट्रिपनोसोमियासिस ये ये ब्रेन फीवर पैदा करता है। अगर इस, ये ब्रेन में अगर पहुंच जाता है तो जो रोगी होता है वो उसे लंबी नींद आ जाती है और वो सोते सोते ही अगर उसका इलाज ना हो तो रोगी की मृत्यु भी हो सकती है। इसके इसके बाद नेक्स्ट है अमेरिकन ट्रिपनोसोमियासिस, इसे चागास डिजीज़ भी कहते हैं और ये ट्रिप्नोसोमा क्रुजाई से एक बग जो है उसके द्वारा फैलती है और इसमें जो है बग द्वारा फैलती है और ये मुंह से लार टपकती है इसमें और ये कुत्ते या बिल्लियों में ये रोग होता है। अब है बैलेंटीडियम कोलाई, ये मुख्य रूप से सुअर और मनुष्य को प्रभावित करती है और ये जो बीमारी है ये अल्सर पैदा करती है इसमें। अब है फ्लैजिलेटेड डायरिया, ये मनुष्य का रोग है और ये जियार्डिया इंटेन इंटेस्टाइनलिस जो नाम के प्रोटोजोन है इससे हो जाती है ये और ये जो है ये ट्रॉपिकल रीजन में ये बीमारी ज़्यादा फैलती है। अब है टॉक्सोप्लाज्मियोसिस, इस तरह का रोग जो है वो जो है टी गोंडाई नाम के protozoa से होता है। इसमें निमोनिया हो जाता है और निमोनिया हो जाता है और ये भी बहुत इंजूरियस है ह्यूमन बींग्स के लिए। फिर है मलेरिया। मलेरिया तो वेल नोन डिजीज़ है जो कि प्लाज्मोडियम जो है उस वो उसका मुख्य कारण है मलेरिया रोग का। अब है ये जो प्लाज्मोडियम है ये एक विषैला पदार्थ स्रावित करता है हिमेजोइन, जो कि ये शरीर में अपने मनुष्य में ये चूँकि ये ब्लड पैरासाइट है तो ये ब्लड में ये जो द्रव्य है हीमोजोइन ये छोड़ देता है, जिससे कि मलेरिया रोग, रोगी जो होता है उसको कपकपी आती है और बुखार आ जाता है। अब है अमीबियोसिस, ये भी मनुष्य जाति में पेचिस की बीमारी पैदा करता है और एंटामीबा हिस्टोलिटिका नाम के जो protozoa है उससे ये हो जाता है। इसके अलावा एंटामीबा जिंजेले जिन जिंजेवेलिस जो है इससे दांतों और मसूड़ों में पाए जाने वाले रोग हो जाते हैं और पायरिया नामक रोग करता है ये। इसके अलावा मनुष्य के मूत्रजनन अंगों में भी प्रोटोजोन्स द्वारा रोग हो जाते हैं। ट्राइकोमोनास वैजिनेलिस ये protozoa है। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोटोजोन्स हैं जिनके द्वारा जो है जंतुओं में रोग हो जाते हैं। तो आज हम बस इतना ही करेंगे। और थोड़ा सा और मैं बताती हूँ आपको। मैंने सिल्क मॉथ के बारे में बताया था, सिल्क इंडस्ट्री को जो नुकसान पहुँचाता है, मैंने आपको उसके प्रोटोजोन का नाम बताया था, बेबेसिया जिसको बोलते हैं, उसका नाम है नोसेमा बॉम्बिसिस। ये जो है रेशम के कीड़े में पाया जाता है और पेब्रिन नाम का रोग रोग पैदा करता है इनमें। और अगर पेब्रिन हो जाता है सिल्क मॉथ्स में तो वो आगे सिल्क का प्रोडक्शन नहीं कर पाते, तो ये सिल्क इंडस्ट्री को बहुत नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा नोसेमा एपीस है जो कि मधुमक्खियों में बी डिसेंट्री का कारण बनता है और इस तरह से अगर मधुमक्खी भी बीमार हो जाती है तो वो हनी जो है वो बनाने में उसको दिक्कत होती है। इसके अलावा एक protozoa और है जिसका नाम है इक्थियोपथीटस, इक्थियोपथीटस मल्टीफिलिस। ये एक protozoa है जो कि फ्रेश वाटर फिशेस में के जो स्किन है और गिल्स हैं उसके जो एपिडर्मिस सेल्स हैं उनसे ये चिपक जाता है और अगर उससे चिपक जाएगा गिल्स और स्किन की जो ऊपर की सतह है उससे, तो ये वहाँ पर स्किन पर क्या फफोले पैदा कर देता है। और फफोले होने के बाद फ़िश जो है वो थोड़ा सा जो फ़िश इंडस्ट्री है उसके लिए वो अनफिट हो जाती है। तो ये भी protozoa जो है फ़िश इंडस्ट्री को क्या करता है, हानि पहुंचाता है। तो बस आज इतना ही। आप इसे ज़रूर से ना किताब से भी पढ़िएगा। Thank you students for watching watching this video.